जिस टाइप की हम मेंटरशिप की उम्मीद कर रहे थे उससे उससे बेहतर मिली है हमें।
कितने लोगों को ऐसा लगता है कि प्रिपरेशन मेरा कंप्लीट हो गया है, मैं प्रीलिम्स क्रैक कर रहा हूं? किसी को लगता है? नहीं लगता। सबसे बड़े गधे हो तुम लोग, क्योंकि अगर नहीं भी लगता ना तो ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए, क्योंकि कई बार इंसान जो है ना कॉन्फिडेंस से जीत जाता है, तो ये कॉन्फिडेंस ना होना चाहिए।
फिर जैसे कोई दूसरा कोचिंग इंस्टीट्यूट का टेस्ट सीरीज देखने के बाद ऐसा लगता है कि इसमें बहुत सारे नए नए क्वेश्चन ऐसे जो मैंने पढ़े ही नहीं, तो फिर वहां पे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस ऐसा लगता है कि यार मैं बहुत कुछ छोड़ दिया क्या करके।
ये एक्चुअली ऐसा है कि देखो, आपने एक कोचिंग इंस्टीट्यूट का या फिर कहीं का भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन किया, वो आपको अच्छे लगे, हो सकता है कि उस कोचिंग में आप स्वयं पढ़ते हो, तो वो जब क्वेश्चन बनाया जा रहा था तो वहां के उन लोगों के द्वारा बनाया गया जिन्होंने आपको पढ़ाया। अब आप चले गए दूसरे कोचिंग, तो वही बात जब मैं यहां पर पर्सनल आपसे कर रहा था कि आप अपने दोस्त को बोलो कि इस टॉपिक ने जिसे आपने पढ़ा है उससे एक क्वेश्चन फ्रेम करके मुझे दे, फिर आपका तैयारी का वो लेवल पता चलेगा कि क्या आपने उस टॉपिक को जिस तरह से क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए था या जिस डेप्थ में उसने पूछा है उस लेवल का प्रिपरेशन आपका हुआ है या नहीं।
Good morning, कैसे लागिस? Very good. एक चीज ध्यान में रखिएगा हमेशा, पढ़ाई पी एस सी बेटा पूरा सागर है और सागर में से केवल अपने को एक लोटा पानी की आवश्यकता है। अगर यदि वो निकालना सीख गए, ठीक है, वो निकालना सीख गए तो आप लोग का पेपर निकलना क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा।
वक्त होता है अगर आपका सही अप्रोच रहा तो। अप्रोच बहुत मायने रखता है।
current अफेयर में कितना, जैसे हम लोग देख रहे हैं स्टैटिक क्वेश्चंस भी आते हैं, तो उसमें स्टैटिक क्वेश्चन में लिमिट कैसे करें, मतलब कि कितना ही हमको पढ़ना है।
देखो, current affairs मैंने दो टाइप के बताए। एक current affairs जो आपको क्वेश्चंस दिखेंगे कि ये स्टैटिक क्वेश्चन है, लेकिन अगर आप पूरे साल भर के करंट अफेयर को पढ़े रहते तो आपको पता चलता कि अगर मैं डायनेमिक अप्रोच के साथ इसको कवर करने की कोशिश करता तो मेरा ये कवर हो जाता। ये डायरेक्टली जो क्वेश्चन है उसको पढ़ने के लिए आप क्या करोगे, ईयरली जितने भी मार्केट में मैगजीन्स हैं मल्टीपल साइज में मल्टीपल ऑप्शन में जा सकते हो। यहाँ पे एक मैगजीन ना उठा के दो मैगजीन उठा लिया।
गाइडेंस मिला है कि हम सिक्सटी डेज़ में कैसे क्रैक कर सकते हैं और उसके ऊपर से हमें कॉन्फिडेंस अब आ रहा है कि हम आ, जिन लोगों ने भी लेट थोड़ी स्टार्ट की है या जिनको अभी उतना अपने ऊपर आत्मविश्वास नहीं आ रहा है, उनको भी अब लगेगा और वो भी अब हंड्रेड परसेंट अपनी तैयारी में जुड़ जाएंगे, क्योंकि अब हमें लग रहा है कि हम भी क्रैक कर सकते हैं।
क्वेश्चन ये है कि जैसे हम लोग इकोनॉमिक्स से मैं पूछना चाहूँगी, जैसे इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक सर्वे और बजट पढ़ते हैं, तो जैसे आ, हम लोग देखते हैं कि आ, उसमें बहुत सारे डेटा है जो हमें याद करना पड़ता है। तो हम लोग economics, economic survey, budget Chhattisgarh के लिए और इंडियन पोर्शन के लिए माइंडसेट कैसा रखें अपना?
तो इसको ध्यान में रखिएगा, हमेशा एक ट्रिक के तहत याद कीजिए, ठीक है। जैसे लास्ट वीडियो में ही अगर आप लोगों ने देखा होगा, एक I F S R report का मैं कुछ डेटा पढ़ा रहा था, ठीक है, और उसमें मैंने आप लोगों को पढ़ाया था कि सबसे पहले फॉरेस्ट कवर एरिया इंडिया में कितना है, ठीक है। किसी को याद है? उस ट्रिक में बताया था सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी। कितना? सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी। कितने लोगों को याद हो गया? अभी कुछ समय के बाद में भूल जाओगे। यदि इसको मैं ये बोलूं कि सात तेरह, किसका सात? सात तेरह, सात आठ नौ साल से निभा रहा हूं। कितने साल से निभा रहा हूं? सात तेरह सात आठ नौ साल से निभा रहा हूं। जब मैं इक्कीस का था से लेकर इकहत्तर तक का रहूंगा तब तक साथ रहूंगा, ठीक है। तो कहने का मतलब जब भी डेटा वाला पोर्शन आ रहा है, इकोनॉमिक सर्वे वाला पोर्शन आ रहा है, ठीक है, आप उसको कुछ ट्रिक के सहारे, और ये लंबे समय तक क्या रहता है आप लोगों को याद रहता है, अदरवाइज आप डेटा भूलेंगे ही।
एग्ज़ाम के पर्पज़ से बहुत अच्छे क्वेश्चन थे। उस टेस्ट के बाद कंप्लीट होने के बाद सर लोगों ने हम लोग को बहुत अच्छे से सजेस्ट किया कि दो महीने में कैसे प्रिपरेशन करना चाहिए। स्टूडेंट के मन में बहुत सारे क्वेश्चन थे कि साठ दिन में कैसे करना चाहिए, कौन से सब्जेक्ट को पहले प्रेफरेंस करना चाहिए। सारे सवालों का जवाब बहुत अच्छे से दिए, सबको सेटिस्फाई करके यहाँ सर लोगों ने बहुत अच्छे से प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया।
टारगेट को आप अचीव कैसे करेंगे, ठीक। अचीव करने से पहले एक दिन, आज का जो संडे का दिन है, कम से कम आज थोड़ा सा आप एनालाइज कीजिए। अपने बाजू वाले जो बैठे थे स्टूडेंट्स या किसी ने पूरे क्वेश्चन बना लिए, उसे मत सोचिए। आप अपने आप को देखिए कि आपको कितना पता है, आपकी कौन सी पॉजिटिव पॉइंट्स है जिस पर आप कंट्रोल बना सकते हैं, कमांड बना सकते हैं और आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, और वही चीजें आपको एग्जाम क्रैक कराएंगी, ठीक है।
एक ही क्वेश्चन में हम अननेसेसरली बहुत ज़्यादा टाइम दे देते हैं। तो इसलिए कम से कम पाँच छः सालों का जो पेपर रहा है पिछला, उसका हम एक बेहतर एनालिसिस करेंगे, किस पोर्शन से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस बन रहे हैं उसको हम प्लान करते हुए क्या करेंगे, एक अपना प्लान बनाएंगे कि हमारा स्ट्रॉन्ग पोर्शन क्या क्या है और उसके हिसाब से एक स्ट्रेटेजी वे में हम काम करते हुए प्रीवियस ईयर के पेपर्स को बनाएंगे और वहां पर देखेंगे कहां हम लैग कर रहे हैं, जहां हम लैग कर रहे हैं उस पर हमें क्या करना होगा, काम करना होगा। और ऑब्वियस सी बात है आप लोग आसानी के साथ सी सेट क्रैक करने जा रहे हो।
हुई तो मैंने देखा कि बहुत ऐसे क्वेश्चंस थे जो मुझे नहीं आते थे और बहुत से क्वेश्चंस आते भी थे, तो इससे एक एनालाइज करने का मौका मिला और मैं सर लोग से बात की अभी तो उन्होंने मुझे स्ट्रैटेजी बताई कि इतने कम दिन में कैसे तैयारी करनी चाहिए।
क्लियर?
तो मुझे लगता है ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है और आपको भी इससे जुड़ना चाहिए।
लेकिन आप यहाँ पर आपका कॉन्फिडेंस अच्छा है, लेकिन आप इस चक्कर में उसको छोड़ दिए कि मेरा ये तैयार है, बाकी पे फोकस करता हूं, तो ये क्या हुआ, ओवर कॉन्फिडेंस हुआ।
Thank you.
तो हमें ये नहीं करना है।
तो आज के दिन को थोड़ा सा आप यूटिलाइज कीजिए, जरूर एक एनालिटिकल वे में चलिए और अपने आगे के दो महीने को जो सिक्सटी डे का स्ट्रेटेजी तैयार कर रहे होंगे उसे तैयार करके रखिए, ठीक है। बाकी हमारे Competition Community की पूरी टीम आपके साथ हमेशा लगी हुई है। आपको ऑनलाइन प्रोग्राम के तहत भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं बच्चे जो देखे भी होंगे, जानते भी होंगे, तो वहां भी कहीं ना कहीं आपको सहायता वहां से की जा रही है, ठीक।
युद्ध युद्ध क्षेत्र में जीतने से पहले मन में जीता जाता है। तो सबसे पहले तो क्या करना है, मन में आपको ये चीज लानी है कि हम कर सकते हैं। फिर आपको नहीं सोचना है साठ दिन बचे हैं, पचास दिन बचे हैं, कितने भी दिन बचे, अगर आपने ठान लिया है तो फिर करना ही है। तो एक भीष्म प्रतिज्ञा का नाम सुने क्या, जानते हैं? मतलब ये होता है कि एकदम दृढ़ संकल्पित होना, फिर कहीं भी आपको नहीं होगा वाला विचार आना ही नहीं चाहिए।
तो COCO टीम उनके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जो इकोनॉमिकली बहुत वीक है, और COCO का ये बहुत अच्छा पहल मुझे लगा। और मेरे हिसाब से अगर मैं COCO की टीम से पढ़ती हूँ, टीचर्स फैकल्टी से पढ़ती हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं ऑफिसर बनने की जो रेस में हूँ वो शायद बन पाऊँ।
पूरे साल की पढ़ाई जिन्होंने नहीं की है उनके लिए बहुत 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 इम्पोर्टेंट प्लेटफॉर्म है। दो महीने में कैसे टारगेट बेस्ड बेस्ड स्टडी करें, और इनफैक्ट हमको एक एक जो हमें जो कॉन्फिडेंस बढ़ाया है COCO कम्युनिटी में, that is commendable. Specially Aniket sir, Anand sir, Dheeraj sir, सभी को मैं, uh, कमलेश सर, इनका कंट्रीब्यूशन बहुत रहा है क्लासेस में भी।
जो सब्जेक्ट में मैंने फोकस नहीं किया है उस पर मैंने सिलेक्टेड टॉपिक से अपने एग्ज़ाम कैसे क्रैक कर सकती हूँ, इससे मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है।
कि मैं अपना प्रिपरेशन कैसे कर सकती हूँ। उसके लिए मैं COCO को बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ।
और अभी यहाँ जो क्रैश कोर्स लेके तो बहुत अच्छा लग रहा है कि यहाँ का जो पढ़ाई बहुत बेटर है।
जो भी आत्मविश्वास नहीं है उसको आत्मविश्वास को बढ़ाया जा रहा है। Thank you COCO team.
यहाँ का जो इन्वायरमेंट था, काफ़ी सारे आसपास के आए एस्पिरेंट हैं, उनसे अट्रैक्ट हुए, बातें किए, उनका इस तैयारी से रिलेटेड बातें हुआ, यहाँ पे बैठ के टेस्ट दिए, बहुत अच्छा लगा।
हम लोग टेस्ट भी दिए जिसमें नए नए क्वेश्चन भी देखने को मिले और उससे संबंधित हम लोग सर लोग से क्वेश्चन भी किए, तो ये हमारे लिए बेनिफिट था। अगर ऐसा आगे और भी होता है तो मैं चाहूँगी मेरे साथ साथ आप लोग भी और इस टीम से जुड़े।
Thank you COCO team.